Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मेरे किचन गार्डन में अभी विंटर्स के लिए क्या-क्या तैयारियां चल रही हैं। कुछ सब्जियों के सीड्स मैं लगा चुकी हूं और कुछ के मैं लगाने वाली हूं, तो वो सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि जितने भी मेरे कंटेनर्स हैं वो सारे के सारे अभी खाली नहीं हैं। धीरे-धीरे करके एक-एक करके मैं खाली करती जा रही हूँ और सीड्स लगाती जा रही हूँ। तो कौन सी सब्जियां मैं लगा चुकी हूँ और कौन सी लगाने वाली हूँ और किस तरह से मैं मिट्टी तैयार कर रही हूँ, वो सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करूँगी। क्योंकि कुछ लोगों के लगातार कमेंट्स आते हैं कि आप जो भी करें अपने गार्डन में विंटर्स के लिए वो सब कुछ हमारे साथ शेयर कीजिए, इसलिए मैं ये update वीडियो बना रही हूँ। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इस तरफ से स्टार्ट करते हैं। देखिए ये शुरू में जो पांच कंटेनर्स हैं ये थर्माकोल बॉक्सेस हैं, इसमें जो पहले वाले में तो बैगन लगा हुआ है तो ये तो अभी चलेगा, और बाकी के चारों मैं एक एक करके खाली करूंगी और इन चारों में मैं गोभी के पौधे लगाऊंगी। गोभी की जो हमने सीडलिंग की थी, पौध तैयार हो रही है, वो मैं लगाऊंगी। देखिए ये पहला वाला तो अभी मैं खाली करूंगी अभी ही। इसमें मैंने फ्रेंच बीन्स लगाई थी, फ्रेंच बीन्स लगी भी हुई हैं लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं लगी जितनी लगनी चाहिए थी, तो मैं ये प्लांट्स निकाल दूंगी। हालांकि फ्रेंच बीन्स अभी ठंड में लगाई जाती है, तो एक बार और मैं ट्राई करूंगी लगा करके। और कंटेनर्स खाली करने पर जो प्लांट्स निकलेंगे उन्हें मैं एक कट्टे में इकट्ठा करती जाऊंगी, क्योंकि अभी मेरे पास खाली कंटेनर नहीं है जो कि नीचे मैं इन्हें दबा सकूं, जैसे मैं हमेशा बताती हूं। तो जब मेरे पास कंटेनर्स नहीं, नहीं होते हैं तो मैं इस तरह से एक कट्टे में इकट्ठा कर लेती हूँ, और जब ये अच्छी तरह से आधा कट्टा हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें किचन वेस्ट और मिट्टी डाल करके मेरा एक और ग्रो बैग तैयार हो जाएगा। इसी तरह से मैंने किया है जो मैंने गर्मी की बेलें निकाल करके रखी थी, अभी मैंने उसके ऊपर किचन का वेस्ट और मिट्टी डाल करके और मैंने ग्रो बैग तैयार कर लिया है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी। और देखिए ये जो घास निकली हुई है इन्हें मैं इसमें नहीं डालूंगी, पहले मैं डाल देती थी पर मुझे लगता है कि इसी की वजह से इतनी ज़्यादा घास मेरे कंटेनर्स में निकलती हैं। कल ही मेरे पास एक कमेंट आया था कि जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं उन्हें भी हम डाल सकते हैं क्या ऐसे मिट्टी के नीचे? तो बिल्कुल आप डाल सकते हैं, लेकिन जो प्लांट्स निकले हैं किसी चीज़ के वो डालिए, लेकिन जो घास होती है, जो ज़िद्दी घास होती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलती है, वो मेरे ख्याल से नहीं डालना चाहिए। मैं तो अब नहीं डालती हूँ, पहले डाल देती थी। और देखिए ये भंवरा। और बस जब तक गोभी की नर्सरी तैयार हो रही है तब तक इन खाली कंटेनर्स में मैं किचन वेस्ट मिलाती जाऊंगी। डेली का निकला हुआ जो किचन वेस्ट है वो मैं डालती जाऊंगी, साथ में मैं कुछ सूखे पत्ते मिलाऊंगी और बस हल्का सा मिट्टी को ऊपर नीचे करती जाऊंगी। तो कुछ दिनों में ये हमारी मिट्टी अच्छी रिच हो जाएगी। ऊपर एक लेयर मिट्टी की लगा करके मैं फिर गोभी की पौध इसमें शिफ्ट कर दूंगी। अभी पंद्रह बीस दिन लगेंगे गो-, गोभी के पौधे तैयार होने में, तब तक हमारी ये मिट्टी अच्छी तैयार हो जाएगी। तो बस इसी तरह से आप भी अपने कंटेनर्स की मिट्टी को तैयार कर सकते हैं। और देखिए इस तरफ ये हैं गोभी के पौधे जो कि तैयार हो रहे हैं, और इस वाले ट्रे में मैंने प्याज की सीडलिंग की है कल।
और देखिए ये कल की क्लिपिंग है, ये प्याज के बीज हैं और ये मगरेल की तरह दिखते हैं जो मसाला होता है हम लोग किचन में यूज़ करते हैं अचार वगैरह में, लेकिन वो आपको नहीं यूज़ करना है। इसके लिए आपको अलग से सीड्स लेके आने हैं सीड स्टोर से। और प्याज की भी पहले छोटी छोटी नर्सरी तैयार की जाती है, उसके बाद इन्हें हम शिफ्ट करेंगे। और मैं स्प्रिंग अनियंस के लिए लगा रही हूँ तो बस मैं हरा प्याज ही निकाल लूँगी, ज़्यादा बड़े बल्ब के लिए मैं नहीं लगा रही हूँ। तो जब इनकी पौध तैयार हो जाएँगी तो मैं इन्हें दूसरे पॉट में शिफ्ट करूँगी। और मैं अलग से किसी कंटेनर में मैंने सोचा है इस बार मैं नहीं करने वाली हूँ, क्योंकि मुझे पूरा बड़ा बल्ब नहीं चाहिए, उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। तो मैं हरे प्याज के लिए इन्हें ग्रो कर रही हूँ। तो जो मेरे दूसरे कंटेनर्स हैं जिनमें मैं और सब्जियां लगाऊंगी, बस उन्हीं में मैं साइड में दो तीन दो तीन हर एक कंटेनर में लगा दूंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा जगह तो घेरेगा नहीं है, तो जगह की बचत हो जाएगी। तो जब जगह की कमी हो और सब्जियां ज़्यादा हों तो इस तरह से आप बड़े बड़े कंटेनर्स में जो छोटी वाली सब्जियां होती हैं जो ज़्यादा जगह नहीं घेरती हैं, जैसे प्याज लहसुन वगैरह, आप दो दो तीन तीन प्लांट लगा दीजिए तो आपके एक मिक्स क्रॉप जैसा हो जाएगा और आपको थोड़ी सी जगह में ज़्यादा सब्जियां मिल पाएंगी। और इस तरफ देखेंगे तो ये जो दो कंटेनर्स हैं इसमें मैंने एक में लाल साग के बीज लग, बीज लगाए हैं और परसों ही लगाए हैं। और देखिए आज ये अंकुरित भी होने लगे हैं, पास से देखेंगे तो ये दिखाई देंगे। कुछ अंकुरित हुए हैं और कल तक ये लगभग सारे के सारे हो जाएंगे। तीसरे चौथे दिन में ही ये सारे के सारे बीज निकल आते हैं, बहुत जल्दी इनका जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाता है। और ये वाला जो ग्रो बैग है इसमें मैंने जो गर्मी की बेलें निकाली थी वो नीचे दबाई हुई हैं, ऊपर किचन वेस्ट डाला और मैंने इसमें सेम के सीड्स लगाए हैं और इसमें मैंने पालक के बीज लगाए हैं। तो पालक के अभी निकले नहीं हैं। और ये है अचार वाली मिर्च का प्लांट, इधर हल्दी लगा हुआ है। और इधर ये जो बेल लगी हुई है कद्दू की, इसमें अभी हरी भरी बेल है, थोड़ा सा मैं वेट कर रही हूँ, अगर एक आध फ्रूट और लग गया तो ठीक है, नहीं तो मैं इसे निकाल दूंगी। और अभी जो ठंड के सीड्स हैं लौकी वगैरह के, वो भी आए भी नहीं है मार्केट में, भी पंद्रह अक्टूबर के बाद आएंगे। तो इसलिए अभी अभी जिन बेलों में फ्रूटिंग की उम्मीद है उन्हें मैं नहीं हटा रही हूँ। और इन तीनों टबों में मैंने आपको दिखाया था पालक, लाल भाजी और धनिया लगाया था। तो ये देखिए ये पालक के अब निकलना शुरू हो गए हैं और लाल भाजी के तो सारे ही निकल गए हैं, धनिया में थोड़ा सा टाइम लगेगा, धनिया टाइम लेता है। और ये वाले गमलों में मैंने जो लॉन्ग बीन्स लगाई थी वो सारी की सारी निकाल दी हैं और अब मैं किचन वेस्ट डालती रहूँगी इनमें। और कुछ दिनों में जो टमाटर की सीडलिंग है वो तैयार हो जाएगी, तो उसके बाद उन्हें मैं इसमें शिफ्ट कर लूँगी। और इस थर्माकोल बॉक्स में मैं मूली या चुकंदर लगाने वाली हूँ। असल में अभी बारिश नहीं रुकी है, यहाँ डेली बारिश हो रही है, इसलिए भी मैं हड़बड़ा नहीं रही हूँ, थोड़ा सा आराम से लगा रही हूँ। बारिश रुकने के बाद लगाओ तो ही ठीक रहता है।
तो चलिए चुकंदर के सीड्स हम डाल देते हैं और उसके लिए मैंने थोड़ी थोड़ी दूर पर तीन से चार इंच की दूरी पर एक एक होल बना लिया है। पाँच छः इंच की दूरी पर आप एक एक बीज रखेंगे तो ठीक होगा। मेरे तो पिछले साल के बीज हैं तो पता नहीं सारे के सारे अंकुरित होंगे भी या नहीं। और थोड़े से ज़्यादा ही लगा लें तो ठीक है, क्योंकि अगर ज़्यादा अंकुरित हो गए मतलब ज़्यादा सीड्स निकल गए घने घने हो गए तो हम उसके बाद उन्हें हम थिनिंग कर सकते हैं, कुछ प्लांट्स निकाल सकते हैं। तो क्योंकि वैसे भी बहुत सारे बीज होते हैं, थोड़े से एक्स्ट्रा ही लगा लो तो ठीक है। तो थोड़ा सा पास पास में मैं होल्स कर रही हूँ और देखिए ये हैं beetroot के सीड्स। पिछले साल के सीड्स हैं ये, इसलिए मैं अभी लगा रही हूँ तो नहीं तो अभी मार्केट में नए सीड्स हमारे साइड तो नहीं आए हैं। तो बस ये एक एक बीज मैं इसमें दबा दूँगी आधा आधा इंच की गहराई पर। और देखिए beetroot मूली जैसी जो ज़मीन के नीचे बनने वाली सब्जियाँ हैं, उसको उसका अगर आप अच्छा साइज़ चाहते हैं तो हमेशा ध्यान रखें कि मिट्टी बिल्कुल सॉफ्ट होनी चाहिए। बिल्कुल भी हार्ड मिट्टी में आप इसे ना लगाएँ और अगर किचन वेस्ट मिला करके मिट्टी तैयार करते हैं तो जब जड़ वाली सब्जियों में मुझे लगता है कि थोड़ा सा मैं किचन वेस्ट नीचे की साइड मिलाती हूँ, बिल्कुल जस्ट नीचे मतलब ऊपर की लेयर के, मिट्टी की लेयर के जस्ट नीचे मैं किचन वेस्ट नहीं डालती हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा नीचे डालती हूँ या फिर हम एक काम और कर सकते हैं कि कंटेनर्स को थोड़ा सा पहले से तैयार करने की कोशिश करें या फिर हम किचन वेस्ट ना मिलाएँ, हम दूसरे कंटेनर्स की जो पहले से रेडी मिट्टी है वो अच्छी हल्की मिट्टी डाल करके आप इस तरह की सब्जियाँ लगाइए। मतलब जो मैं हमेशा बताती हूँ कि किचन वेस्ट डालिए, गार्डन वेस्ट डालिए और उसके ऊपर मिट्टी की लेयर बना करके और आप प्लांट्स लगा सकते हैं। लेकिन जो ये रूट वाली सब्जियाँ हैं जिनकी ये नीचे रूट्स खाई जाती हैं, जो ज़मीन के नीचे बनेंगी, उनके लिए आप थोड़ी सी सावधानी रखें, ऐसा ना करें। सिर्फ मिट्टी में ही लगा ले तो ठीक है। देखिए मैंने इसमें किचन वेस्ट डाला हुआ है, लेकिन कई दिनों से मैं डाल रही हूँ तो थोड़ा सा ये मतलब गल चुका है और बहुत ज़्यादा डाला भी नहीं था। बहुत ज़्यादा आप इस तरह की सब्जियों के लिए मत डालिए। जो तैयार हैं, पहले के जो कंटेनर्स हैं जिनमें आपने पहले डाल करके तैयार की हुई है, उस तरह की मिट्टी आप डाल लीजिए। बिल्कुल सॉफ्ट मिट्टी बनाएंगे तो जो सब्ज़ी का साइज़ है वो बहुत अच्छा होगा। हार्ड होगा, हार्ड होगी मिट्टी तो फिर साइज़ भी छोटा रह जाएगा।
तो हो गई मेरी beetroot की बुआई और बस मेरे kitchen garden में अभी यही चल रहा है। जो बारिश के पौधे हमने लगाए थे उनमें जो पूरे होते जा रहे हैं वो प्लांट्स मैं निकालती जा रही हूँ और विंटर्स के सब्जियों के सीड्स मैं लगाती जा रही हूँ। और आराम से अक्टूबर नवंबर तक लगाएंगे, कोई जल्दी नहीं है। मैंने लौकी और जुकीनी के विंटर्स के बीज पुछवाए हैं तो शॉपकीपर ने बोला है कि पंद्रह अक्टूबर के बाद आएंगे, तो मैं उसके बाद उनकी बीज लगाऊंगी। तो बस आज के लिए इतना ही और आगे अपने गार्डन के update मैं आपको देती रहूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.